Hello friends, welcome to my YouTube channel Ravi Study IQ GK. आज मैं आपके लिए 1000 General Science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सेट वन वीडियो लेकर आया हूं। मैं आपको हर सेट में मोस्ट इंपॉर्टेंट General Science के क्वेश्चन करवा रहा हूं। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो और इसके सभी पार्ट आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो इंग्लिश मीडियम के हैं, अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो तो वो वीडियो भी मैं अलग से करवा रहा हूँ, वो वीडियो आप देख सकते हो अगर आप हिंदी मीडियम के हो तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many bones present in human ears. Human ears में कितने बोन्स प्रेजेंट होते हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए सिक्स। सिक्स बोन्स होते हैं ह्यूमन ईयर्स में। आपको फ्रेंड्स ये पता होना चाहिए कि जो ह्यूमन ईयर्स होता है उसकी, उसमें एक ईयर में थ्री होते हैं, दूसरे ईयर में भी थ्री होते हैं, इसलिए टोटल मिला के कितने बोन्स हो गए? सिक्स बोन्स हो गए। आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स ये जो थ्री टाइप्स के जो बोन है हमारी ईयर्स में, इनका नाम पूछा जाता है, तो मैं यहाँ पे आपके लिख देता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने आपके लिए यहाँ पे थ्री टाइप्स ऑफ जो बोन्स होते हैं हमारे ईयर्स में उनका नाम लिख दिया है। एक होता है मैलियस, दूसरा होता है इनकस, थर्ड जो होता है वो होता है स्टेप्स। और फ्रेंड्स आपको ये भी याद रखना है जो स्टेप्स होता है ये हमारी बॉडी का सबसे छोटा बोन होता है जो कि हमारे ईयर में होता है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमारे बॉडी का जो सबसे छोटा मसल्स होता है जिसका नाम है स्टेपिडियस, ये कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड्स ये भी हमारे ईयर्स में होता है, ये भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, which device is use to measure very low temperature of object. वह कौन सा डिवाइस है जिससे कि हम वेरी लो टेम्परेचर जो होता है उसको मेजर करते हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए क्रायोमीटर। क्रायोमीटर जो होता है ये एक ऐसा डिवाइस है जिससे कि हम वेरी लो टेम्परेचर को मेजर करते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि अगर हमें वेरी हाई टेम्परेचर को मेजर करना होता है तो किस डिवाइस को यूज़ करते हैं, तो आपका आंसर होगा पायरोमीटर से हम वेरी हाई टेम्परेचर को मेजर करते हैं। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the source of energy in sun and stars. Sun and stars में जो सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, यानी सन एंड स्टार्स में जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है वो कैसे होता है? तो सही आंसर है इसका option C, both A and B is right. यानी ऑप्शन ए क्या है हमारे पास, conversion of hydrogen into helium, और हम कह सकते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। फ्रेंड्स आपने ज़्यादातर जो आंसर पढ़ा होगा वो न्यूक्लियर फ्यूजन पढ़ा होगा, लेकिन फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो न्यूक्लियर फ्यूजन का जो प्रोसेस होता है ना, उसमें क्या होता है कि जो हाइड्रोजन होता है वो हीलियम में कन्वर्ट होता है। तो मतलब फ्रेंड्स ये क्वेश्चन का जो आंसर थोड़ा घुमा के दिया गया था, conversion of hydrogen into helium इसलिए लिखा था क्योंकि फ्रेंड्स ये न्यूक्लियर फ्यूजन का ही प्रोसेस होता है, ठीक है। तो इसलिए दोनों क्वेश्चन, दोनों आंसर जो थे वो सही हुए इसके, न्यूक्लियर फ्यूजन और conversion of hydrogen into helium. Most important question है आपके एग्जाम के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the hearing range of human ear. Human ear का जो हियरिंग रेंज होता है वो कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। जो हियरिंग रेंज होता है ह्यूमन ईयर का, मतलब सुनने की जो क्षमता होती है वो 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 होती है। ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, name the device which directly convert solar energy into electrical energy. वह कौन सा डिवाइस होता है जो कि सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? सही आंसर है इसका option A photovoltaic cell. Photovoltaic cell को हम सोलर सेल भी बोलते हैं। फोटोवोल्टिक सेल जो होता है ये सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। Next question, what is the acceleration due to gravity at center of the earth? Right answer is option B, zero. Acceleration due to gravity जो सेंटर ऑफ द अर्थ होता है वो जीरो होता है, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है इसको हम स्मॉल जी से डिनोट करते हैं, ठीक है। और इसका जो फ्रेंड्स फॉर्मूला होता है वो होता है G M one M two upon R square, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो कैपिटल जी है ना, ये इसके हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the SI unit of electromagnetic induction और ईएमआई। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की एसआई यूनिट क्या होती है? सही आंसर है इसका option A tesla. Tesla is the SI unit of electromagnetic induction. और फ्रेंड्स कभी-कभी आपको एग्जाम में टेस्ला जो है यहाँ पे लिखा हुआ, इसकी जगह आपको वेबर पर मीटर स्क्वायर भी दे सकते हैं। यहाँ पे लिख देता हूँ वेबर पर मीटर स्क्वायर जो है वो लिख कर दे सकते हैं टेस्ला की जगह। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, atomic theory of matter was given by. Right answer is option A Dalton. Dalton जो साइंटिस्ट है इन्होंने एटॉमिक थ्योरी ऑफ मैटर को दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Fe has 26 protons in its nucleus, what are the number of electron in Fe2+? Most important question है आपके एग्जाम के लिए। फिर इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी 24। अब मैं फ्रेंड्स आपको ये सॉल्व करवाता हूँ, बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है, ध्यान से समझना, इस पे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि Fe has 26 proton, यानी फ्रेंड्स यहाँ बात हो रही है Fe की। Fe क्या होता है? आयरन होता है, ठीक है, आयरन का सिंबल Fe होता है। कह रहा है इसके पास 26 प्रोटॉन्स हैं। आपको फ्रेंड्स ये चीज़ हमेशा याद रखनी है कि कोई भी जो एलिमेंट होता है उसमें जितने प्रोटॉन होंगे ना उसमें उतने ही इलेक्ट्रॉन भी होंगे, यानी कि हमें ये पता लग गया कि इसमें 26 इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। और आपको फ्रेंड्स ये भी पता है कि जितने प्रोटॉन होंगे वही उसका एटॉमिक नंबर भी होगा, यानी कि हमें ये पता लग गया है कि जो Fe है यानी आयरन है, इसका जो फ्रेंड्स एटॉमिक नंबर होगा, यहाँ पर लिख देता हूँ एटॉमिक नंबर जिसे कि फ्रेंड्स हम कैपिटल जेड से लिखते हैं, वो भी 26 होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये चीज़ हमें पता लग गई कि जितने प्रोटॉन होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे और जितने प्रोटॉन होंगे वही एटॉमिक नंबर होगा। अब आगे हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि what are the number of electron in Fe2+। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछा गया है कि Fe2+ में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर हमसे वो सिंपल ही Fe पूछता तो 26 होता हमारे पास इलेक्ट्रॉन, क्योंकि जितने प्रोटॉन होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे। लेकिन पूछा गया है Fe2+। Friends देखो, अगर कभी भी यहाँ पे प्लस होगा ना, इसका मतलब ये होगा कि इसमें इतनी डेफिशिएंसी, मतलब कि इसमें इतनी डेफिशिएंसी है। फ्रेंड्स आप क्या करोगे, जो 26 है ना उसमें से 2 को आप सब्ट्रैक्ट करोगे यानी माइनस करोगे, तो यानी कितना आ गया, 24 इलेक्ट्रॉन आ गया। ठीक है, अगर यहाँ पे फ्रेंड्स माइनस होता तो आप 26 में प्लस करते, ठीक है, लेकिन यहाँ पे 26, यहाँ पे 2 प्लस था इसलिए मैंने यहाँ पे 2 माइनस कर दिया, 24 इलेक्ट्रॉन मेरा आंसर आ गया, यानी कि ऑप्शन बी मेरा सही हो गया। फ्रेंड्स ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। An atom of an element has atomic number 17 and mass number 36, the number of neutron neutrons in its nucleus is. Right answer जो होगा फ्रेंड्स का ऑप्शन हो ए होगा 19। और फ्रेंड्स मैं आपको ये प्रूव करके बताता हूँ, इस ये भी बहुत अच्छा कंसेप्ट है, एग्जाम में पूछा गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना हमें एटॉमिक नंबर दे रखा था कितना, 17, यहाँ पे लिख देता हूँ एटॉमिक नंबर दे रखा था हमारे पास 17। एटॉमिक नंबर को मैंने आपको बताया कैपिटल जेड से लिखते हैं, ये हमारे पास 17 गिवन था और मास नंबर गिवन है, यहाँ पे लिख देता हूँ मास नंबर। मास नंबर को फ्रेंड्स हम कैपिटल एक्स से लिखते हैं, ठीक है, ये कितना है 36। ठीक है, देखो फ्रेंड्स एटॉमिक नंबर 17 है, मैंने आपको बताया था कि जो एटॉमिक नंबर होगा उसमें उतने ही प्रोटॉन होंगे, यानी प्रोटॉन कितने हुए इसमें 17 हुए, और मैंने बताया था जितने प्रोटॉन होंगे उसमें उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे, ये पिछले क्वेश्चन में ही मैं आपको बता चुका हूँ। लेकिन हमसे पूछा गया था कि बताओ इसमें न्यूट्रॉन्स कितने होंगे, तो friends total number of neutrons जो होता है निकालने का फॉर्मूला होता है, यहाँ पे लिख देता हूँ न्यूट्रॉन्स निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, आप मास नंबर से, मास नंबर यानी एक्स, कैपिटल एक्स से माइनस करोगे क्या, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर जो कि कैपिटल जेड है। तो फ्रेंड्स आप क्या करोगे, माइनस माइनस करोगे, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, यानी कि मास नंबर कितना था 36, 36 आप माइनस क्या करोगे 17, तो कितना आया फ्रेंड्स ये 19। तो बस आपको ये याद रखना है, ये मेरा आंसर आ गया कि जब भी न्यूट्रॉन्स निकालने का पूछा जाएगा आपसे तो मास नंबर जो होता है उसमें से आप एटॉमिक नंबर को माइनस करोगे न्यूट्रॉन्स आ जाएगा। और मैंने आपको चीज़ और भी समझाई है कि एटॉमिक नंबर जो होता है, जो एटॉमिक नंबर होगा उसमें उतने ही प्रोटॉन होंगे और उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे, ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what effect will be on acceleration due to gravity if the radius of earth is decrease? Right answer is option A, increase. Question हमारा ये था friends, acceleration due to gravity जो है वो इंक्रीज हो जाएगा अगर जो अर्थ का रेडियस है उसको अगर हम डिक्रीज करेंगे तो। फ्रेंड्स इसका एक रिलेशन होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो रिलेशन होता है वो होता है स्मॉल जी, ठीक है, G M one M two upon R square. तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जिसको कि हम स्मॉल जी से लिखते हैं, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसके है, रेडियस ऑफ द अर्थ के। यानी कि अगर आप अगर रेडियस ऑफ द अर्थ अगर मतलब कि क्या हो यहाँ पे डिक्रीज बोला गया था, डिक्रीज करोगे तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है इंक्रीज करेगा, क्योंकि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। एक को कम करोगे सेकंड वाला इंक्रीज होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, which device is use to measure radioactivity. Radioactivity को मेजर करने के लिए किस डिवाइस को हम यूज करते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी जीएम काउंटर, जिसे कि हम गीगर मूलर काउंटर भी बोलते हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि रेडियो एक्टिविटी की एसआई यूनिट क्या होती है, वो होती है बैक्यूरल, ये भी आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स आपसे रेडियो एक्टिविटी की डेफिनेशन ही पूछी जाती है, तो फ्रेंड्स रेडियो एक्टिविटी जो होता है ये एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है जिसमें कि अल्फा पार्टिकल्स, बीटा पार्टिकल्स और गामा पार्टिकल्स जो होते हैं वो एमिट्स होते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इस वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 27 क्वेश्चंस करवाने वाला हूं साइंस के। जब आपके 27 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे, यही सभी क्वेश्चन एक बार मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूं ताकि आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। और लास्ट में 10 क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the height of geostationary satellite from the earth? Right answer is option C, both A and B. Friend जो एग्जैक्ट जो हाइट है वो है 35,800 किलोमीटर, लेकिन आपको एग्जाम में कभी राउंड ऑफ करके दे देते हैं 36,000 किलोमीटर, इसलिए फ्रेंड दोनों वैल्यू मैंने यहाँ पे आपके लिख दी है। एग्जैक्ट वैल्यू है 35,800 किलोमीटर और राउंड ऑफ में होता है 36,000 किलोमीटर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो अर्थ है और अर्थ की जो चक्कर लगाता है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, इसका फेस अर्थ के सामने ही क्यों रहता है? तो फ्रेंड्स आपका आंसर ये होगा कि फ्रेंड्स ये देखो, अर्थ जो होता है ये अपने एक्सिस पे रोटेट करता है, ठीक है, और ये जो सैटेलाइट है ये अर्थ के चारों तरफ रिवॉल्व करता है। तो फ्रेंड्स देखो ये जो दोनों की जो स्पीड है ना ये सेम है, इस वजह से इनका जो फेस होता है वो हमेशा सामने रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the working principle of washing machine? Right answer is option C, centrifugation. Centrifugation जो है ये वर्किंग प्रिंसिपल होता है वॉशिंग मशीन का। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the SI unit of torque? Torque जो होता है इसकी एसआई यूनिट क्या होती है? सही आंसर इसका option A, newton metre. Newton metre जो होता है ये एसआई यूनिट होता है टॉर्क का।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the purpose of chalk in tubelight. Tubelight में जो चॉक हम यूज़ करते हैं उसका मेन पर्पस क्या होता है? सही आंसर है option C, reduce current in the circuit. Circuit में करंट को रिड्यूस करना मेन पर्पस होता है चॉक का, जो कि हम ट्यूबलाइट में यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the SI unit of electrical conductivity. Electrical conductivity की जो एसआई यूनिट होती है वो क्या होती है? तो आंसर इसका मोह होती है, मोह, ठीक है। और इसको फ्रेंड्स हम सीमेंस से भी लिखते हैं, कभी-कभी आपको ऑप्शन में मोह भी दे सकते हैं, सीमेंस भी दे सकते हैं। ये इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की एसआई यूनिट होती है, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती है, रेजिस्टेंस की, तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा ओम। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि रेजिस्टिविटी की यूनिट क्या होती है, रेजिस्टिविटी की, तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा ओम मीटर, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपने याद रखना है, दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, who invented the battery. Battery को किसने इन्वेंट किया था? राइट आंसर इसका option A Volta. Volta scientist थे, इन्होंने बैटरी को इन्वेंट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, what is the size of atom. Atom का साइज कितना होता है? तो राइट आंसर है इसका option C, both A and B correct है। यानी फ्रेंड्स अगर हम बात करें मीटर में, मीटर में होता है टेन की पावर माइनस टेन मीटर, और अगर हम बात करें सेंटीमीटर में, टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर जो होता है ये एटम का साइज होता है, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो एटम होता है इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, तो फ्रेंड्स एटम जो होता है इसके अंदर प्रोटॉन्स भी होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं और न्यूट्रॉन्स भी होते हैं, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें न्यूक्लियस की, आपसे पूछा जाएगा कि न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, तो फ्रेंड्स न्यूक्लियस के अंदर सिर्फ प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन नहीं होता, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, element which have same atomic number but different mass number are called. Right answer is option A isotope. Isotope friends वो एलिमेंट होते हैं जिनका जो एटॉमिक नंबर होता है वो सेम होता है, बट जो मास नंबर होता है वो डिफरेंट होता है। और फ्रेंड्स ये जो आइसोटोप है इसकी एक डेफिनेशन और भी होती है जो एग्जाम में पूछी जाती है, वो होता है element which have same number of electrons and same number of protons but different number of neutrons are called isotope. ठीक है, फिर से रीड कर देता हूँ, element which have same number of electrons and same number of protons but different number of neutrons are called isotope. मैं आपको एग्जांपल देके समझाता हूँ आइसोटोप्स के। एग्जांपल के लिए फ्रेंड्स आप कार्बन का आइसोटोप ले लो, ठीक है, एटॉमिक नंबर तो सभी में सेम रहेगा, ठीक है, सभी में एटॉमिक नंबर सेम रहेगा, कितना है, सिक्स होता है, ठीक है। अगर हम कार्बन ट्वेल्व लेते हैं तो मास नंबर क्या होगा इसका, ट्वेल्व होगा। अगर हम कार्बन थर्टीन लेते हैं तो मास नंबर क्या होगा, थर्टीन होगा। अगर हम कार्बन फोर्टीन लेते हैं तो मास नंबर क्या होगा, फोर्टीन होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो एटॉमिक नंबर है सब में सेम है, लेकिन जो मास नंबर है वो सब में डिफरेंट है, ठीक है। इस वजह से फ्रेंड्स क्या होगा, मैंने आपको बताया था कि जो एटॉमिक नंबर होता है वही इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है और प्रोटॉन के बराबर होता है। तो यहाँ से क्या पता लगा कि same number of electrons and same number of protons, ठीक है। और मास जो न्यूट्रॉन्स हैं वो अलग है होगा क्योंकि इनका मास नंबर अलग अलग है। तो जब आप इसको माइनस करोगे दोनों को तो आंसर अलग अलग आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। दोनों जो डेफिनेशन थी वो सेटिस्फाई हो गई यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, which ray is not emitted from radioactive element. Radioactive element से कौन सी रेज नहीं निकलती है? आंसर है ऑप्शन डी कैथोड रे। तो अब आपको ये पता होना चाहिए कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट से कौन सी रेज निकलती हैं। तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट से अल्फा रेज निकलती है जिनको ऐसे लिखते हैं, बीटा रेज निकलती है जिसको ऐसे लिखते हैं, गामा रेज निकलती है जिसको इस तरह से लिखते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये तीन तरह की रेज निकलती हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट से। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। What is the melting point of ice in Kelvin scale? Kelvin, Kelvin scale पे मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है आइस का? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी 273 केल्विन, 273 केल्विन। अगर हम बात करें सेल्सियस पे फ्रेंड्स, वो मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? जीरो होता है, ठीक है। और केल्विन स्केल पे कितना होता है? 273 होता है। Next question, process through which body manufactures blood cell in bone marrow is called. Right answer is option A haematopoiesis. Haematopoiesis friends वो प्रोसेस होता है जिससे कि जो ब्लड सेल्स हो, मतलब जो बॉडी होता है फ्रेंड्स, ये ब्लड सेल को मैन्युफैक्चर करता है कहाँ पर? बोन मैरो में। और आप सभी को पता है फ्रेंड्स जो आरबीसीज होते हैं, इन ये जो फ्रेंड्स ये जो बनते हैं ये बोन मैरो में बनते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि where is blood cell manufacture in in body, तो आपका राइट आंसर होगा बोन मैरो, ठीक है। और इस प्रोसेस को हम हीमेटोपोइसिस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, who is regarded as father of medicine? Father of medicine किनको कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन डी हिप्पोक्रेटस। हिप्पोक्रेटस को फादर ऑफ मेडिसिन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, chicken pox caused by, right answer is option A virus. Virus के कारण चिकन पॉक्स फैलता है, यह आपने याद रखना है। Next question, Alzheimer affects which part of human body? Right answer is option C brain. Alzheimer जो होता है ये ह्यूमन बॉडी का जो ब्रेन वाला पार्ट होता है उसे अफेक्ट करता है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा वीडियो का, where is pituitary gland located in human body? Pituitary gland जो होता है ह्यूमन बॉडी में कहाँ पर होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी ब्रेन, या आप कह सकते हो जो बेस ऑफ द ब्रेन होता है वहाँ पर पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, और इसे हम मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स ये हमारी बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट ग्लैंड भी होता है, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 27 क्वेश्चंस करवाए, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। अब इस वीडियो का सबसे बेस्ट पार्ट है रिवीजन, मतलब जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए हैं वो मैं आपको अब रिवीजन करवा देता हूँ। फ्रेंड्स उसके बाद छोटी सी मेरी हेल्प है आपसे, हेल्प कर दो मेरी आपकी जो मेरा ब्लॉगिंग चैनल है Ravi X Y Z blogs, इसे फ्रेंड्स आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, कंटेंट पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और टेन फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, how many bones present in human ears? Right answer is six.
Next question, which device is used to measure very low temperature of objects? Right answer is cryometer. Next question, what is the source of energy in sun and stars? Right answer is conversion of hydrogen into helium or nuclear fusion. Next question, what is the hearing range of human ear? Right answer is 20 hertz to 20,000 hertz. Next question, name the device which directly converts solar energy into electrical energy. Right answer is photovoltaic cell. Next question, what is the acceleration due to gravity at the center of earth? Right answer is 0. Next question है रिवीजन का, what is the SI unit of electromagnetic induction? That is EMI. Right answer is Tesla. Next question, atomic theory of matter was given by? Right answer is Dalton. Next question, Fe has 26 protons in its nucleus. What is, what are the number of electron in Fe2+? Right answer is 24. An atom of an element has atomic number 17 and mass number 36. The number of neutrons in its nucleus is? Right answer is 19. Next question, what effect will be on acceleration due to gravity if the radius of earth is decreased? Right answer is increase. Next question, which device is used to measure radioactivity? Right answer is GM counter or Geiger-Muller counter. Next question, very important. What is the height of geostationary satellite from the earth? Right answer is 36,000 kilometer or 35,800 kilometer. Next question, what is the working principle of washing machine? Right answer is centrifugation. Next question, what is the SI unit of torque? Right answer is Newton meter. Next question, what is the purpose of chalk in tube light? Right answer is reduce circuit, reduce current in the circuit. Next question, what is the SI unit of electrical conductivity? Right answer is Mho. Next question, who invented the battery? Right answer is Volta. Next question है हमारा रिवीजन का, what is the size of atom? Right answer is 10 की पावर माइनस टेन मीटर और 10 की पावर माइनस एट सेंटीमीटर। मीटर में 10 की पावर माइनस टेन मीटर होता है, सेंटीमीटर में 10 की पावर माइनस एट सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का हमारा, element which have same atomic number but different mass number are called. Right answer is isotope. और आइसोटोप की जो फ्रेंड्स डेफिनेशन है एक लैंग्वेज में और बनती है, वो है element which have same number of electrons and same number of protons but different number of neutrons are called. Right answer is isotope. Next question, which ray is not, which ray is not emitted from radioactive element? Right answer is cathode ray. Next question, what is the melting point of ice on Kelvin scale? Right answer is 273 Kelvin.
Next question है हमारा, process through which the body manufactures blood cell in bone marrow is called. Right answer is haematopoiesis. Next question, who is regarded as father of medicine? Right answer is Hippocrates. Next question है रिवीजन का, chicken pox is caused by. Right answer is virus. Friend इसके बाद मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चंस का टेस्ट रखा है जिसका आंसर आपने कमेंट करके देना और ये टेस्ट आपने जरूर अटेम्प्ट करना है। Next question, Alzheimer affects which part of human body? Right answer is brain. And our last question of this video, where is pituitary gland located in human body? Right answer is brain, और you can say base of the brain. Friends मैंने आपको ये 27 क्वेश्चन करवाए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी होंगे होंगे। मैंने आपको बिल्कुल बेस्ट तरीके से पढ़ाया। पहले मैंने आपको सभी क्वेश्चंस डिटेल में पढ़ाए, फिर सभी क्वेश्चंस का आपको मैंने रिवीजन करवाया है। अब इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके देना। और वीडियो कैसी लगी आपको, वीडियो की क्वालिटी कैसी लगी है, कंटेंट कैसा लगा है, ये भी आपने कमेंट करके ज़रूर बताना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं टेस्ट। टेस्ट के लिए आपको all the best. First question है हमारा टेस्ट का, how many bones present in human ears? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, which device is used to measure very low temperature of objects? Answer आपने कमेंट करके देना है। Next question, what is the source of energy in sun and stars? Next question, what is the hearing range of human ear? Name the device which directly converts solar energy into electrical energy. Answer आपने कमेंट करके बताना है। What is the acceleration due to gravity at center of the earth? Next question, what is the SI unit of electromagnetic induction? Next question, atomic theory of matter was given by. Next question, Fe has 26 protons in its nucleus. What are the number of electrons in Fe2+? Last question, an atom of an element has atomic number 17 and mass number 36. The number of neutrons in its nucleus is.
मैंने आपको 27 क्वेश्चन करवाए, फिर 27 क्वेश्चंस का रिवीजन भी करवा दिया और लास्ट में मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम अपने टेन फ्रेंड्स के साथ शेयर भी जरूर करिए। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका था पढ़ने का कि पहले आप पढ़ लो, फिर इसके बाद रिवीजन कर लो और उसके बाद आप टेस्ट दे दो, ठीक है। और फ्रेंड्स आप मेरे से स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ सकते हो, seven eight one four double three double nine double nine number है। अगर आपको ये सभी क्वेश्चंस बाद में पढ़ने हैं तो मेरे वेबसाइट पर जाके आप पढ़ सकते हो। वेबसाइट का नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com है। और फ्रेंड्स करंट अफेयर चैनल है current affairs by Ravi study I Q G K और मेरा ब्लॉगिंग चैनल है Ravi X Y Z blogs. Ravi X Y Z blogs को भी फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो Ravi study I Q G के नाम से। या फ्रेंड्स नेक्स्ट जो नेक्स्ट पार्ट है इस वीडियो का वो भी आपको जल्दी मिल जाएगा। तो अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.